कि किई हैट स्वागत करता हूं आप सभी घापके अपने चैनल रेट पोक पर अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो बला कर सकते हूं शॉप सी अप्र ने को भी प्रड़क को भूग नहीं किया तो आज ही बुक करो और अपने ही परचिस पर कैश्बैक कमा सकते हो और 50 रुपिस का कैश्बैक पाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और उसे लिंक से आप अप्लिकेशन को स्टॉल कर सकते हो बात करेंगे अब डि extra realme techlife के ब्रेंड से आते हैं मतलब realme का ही सब ब्रेंट हैं यह अब कह सकते हो कि realme ने थोड़ी सी हल्प की उसके ऐग इसके वाद ये ऑछी तरीके से वर्क कर रहा है फस्ट बैंड रियल्मी टेक लाए उकोशिटम 11.2 mm के डृआइवर्स मिलते हैं बेस अच्छा-खासा म जाएंगे जैसे आफ रिलीज करते हो मैंदिस को यह पावर अन हो जाएंगे आटमेटिकल लिगा रहें हो जाएंगे IPX4 की आपको रेटिंग मिलती है यहाँ पर स्वेर और स्प्लाइश रेशनल निल जाते हैं noise cancellation मिल जाता है आपको ENC का support मिलता है ENC तो नहीं मिलेगा इस price में और Realme Link application से ही यह work करेंगे मतलब वहाँ पे आप control को check on कर सकते हो powerful bass मिलता है आपको 11.2 mm के dynamic drivers में use करेंगे है advanced bass algorithm आपको यहाँ जिसकी वैसे deep और punchy bass देखने को मिलता है और उसे के साथ सा थोड़ सा और आगे बात करें यहाँ पे 18 hours का non-stop playback time जैसे में आपको होता है एक आपको अलग से texture दिया गया है जो कि charging जो आपका bracket है उसमें और बहुत ही ज़ादा cool लग रहा है 10 minutes का charge आपको 2 minutes का music playback time दे सकता है और type C charging के लिए आपको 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 देखने को मिल जाता है फिल फंकी फ्रेश यहाँ पे classic black में मिल जाता है आपको hunter green में और violet blue कलर में आपको देखने को मिल जाएगा और Dizzo की branding आपको मिल जाती है एक side और एक side आपको controls मिल जाते है एक side आपको battery capacity बाला है चेंबर और एक side आपको button controls बिल जाते है यहाँ पे quality अच्छी है silicon neckband आपको मिल जाता है पूरा का पूरा इसका मैं unboxing, deep down review आप से भी के लिए जरूर ले के आऊँगा आगे बात करते है ready set go anytime यहाँ पे जैसे मैं आपको बता है कि जैसे आप इसको अटेच कर देते हो यह automatically off हो जाता है और जैसे आपको इसको release करते है automatically pair हो जाता है आपके phone से 88 millisecond की super low latency mode मिलता है but I know यह बहुत जादा कम नहीं है क्योंकि 45 millisecond की latency वाले भी हमने देखे हैं बट यहाँ पे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको 5.2 Bluetooth का connection मिलता है मतलब support है जिसकी वैसे यहाँ पे connectivity issues बहुत अच्छे बहुत ही कम रह जाते है और connection issues नहीं रहते हैं यहाँ बे latency reduce हो जाती 50% से अगर आप normal use करते हो neckbands को उससे कई ज़्यादा कम latency मिलती है आपको here and be here, यहाँ पे ENC का support मिलता है आपको बता है यहाँ पे और noisy environment में आपको ठीक ठाक यहाँ पे noise cancellation मिल जाता है home environment में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और आगे बात करें smart controls मिल जाते हैं play pause कर सकते हो double press से आप next song पे जा सकते हो three time press करते हो तो game mode में जा सकते हो कर सकते हो hold करने के बाद आप call को reject कर सकते हो आगे बात करें यहाँ पे realme link application से EQ setting आप यहाँ पे check on कर सकते हो touch controls properly वहाँ पे मतलब change on कर सकते हो और realme link application से यह pair हो जाएंगे और वहाँ पे I guess EQ mode के साथ साथ आपको यह जो control panel है वह भी change करने का option मिल जाएगा तो यह अच्छी बात है IPX4 की rating है जैसे मैंने आपको starting को बता दिया तो definitely आप इसको टेक अलोग कर सकते हो one triple nine मतलब triple nine रुपी के price bracket में यह definitely value for money है और बहुत सारे neckbands को बहुत ही कांटी के टकर देने वाले हैं तो गैस अगर आपको इस डिजो wireless power का किसी neckband के साथ comparison ची तो ज़रूर आप में इसे comment box में बोल सकते हो